नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंग देशमुक आप देख रहे हैं देश के नंबर वन हिंदी न्यूज चानल का नंबर वन शो कच्चा चिठा कच्चिठा की शुरुआत गाजा के उस गदर से जहां हमास ने लड़ाकों ने इस्रेली सेना पर डबल हमले शुरू कर दिये दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर इसी तरह हमास हमले करता रहा तो यह महायुद कई महीनों तक चलेगा कहा तो यहां तक भी जा रहा है कि अब हमास इसरेल के खिलाफ खुफिया युद कर रहा है डवल धमाका डवल हमला हमास का खुफिया युद हमास के 45,000 रड़ाकों में से कितने सुरंग के अंदर और कितने जमीन के उपर से इसरेली सेना पर हमला कर रही है इसे लेकर ना तो अभी तक मुसाद कोई खुलासा कर पाया है और ना ही अमेरिका की खुफिया एजेंसी को कोई भनक लग पाई है लेकिन मिडिलिस्ट की मीडिया से जुड़े जानकारों के मताबिक हमास इसराइली सेना पर वैसे नहींशन हमले नहीं कर रहा है जिसे उसे करने चाहिए थे कुछ खबरों में दावा किया गया है कि भले ही इसराइली सेना दावा करें कि वो गाजा सीटी के बीचों बीच पहुँच चुकी है लेकिन हाखियकत में इस दावे पर पश्वी मीडिया के वार एक्सपर्स अब सवाल उचान लगे हैं इसराइल के चौटी से जादा सैनिक जमीनी हमले के दोरान मारे जा चुके ही हम आपको पश्वी मीडिया के दावों के हवाले से बताने जा रहे हैं कि इसराइल सेना पर डवल धमाके के साथ डवल हमले की तैयारी हमास ने हिजबुल्ला से मिलकर कर ली है इसराइल की वर्दी में हमास के लड़ा के लगता है इस बार इसराइली सेना, इसराइली खुफिया एजेंसी, मुसाद और बीना श्रेत हमास की ताकत और वार प्लेन को समझने में बूरी तरह से फेल हुए हैं 27 अक्टूबर से शुरू हुए दूसरे चरण के इसराइली हमले में दावा किया जा रहा था कि इसराइली सेना एक हफ़ते के अंदर उतरी घासा से हमास के लड़ाकों का सफाया कर देगी लेकिन अभी तक इसराइली सेना सिर्फ चार सो के खरीब सुरंगों को तबाह कर पाई है इदर हमास ने फिर दावा किया है कि उसके लड़ाके इसराइली सेना को उतरी घासा में हरा देंगी अखिर हमास इतने बड़े दावे कैसे कर रहा है कुछ ख़बरों में यहाँ तक दावा किया गया है कि हमास के लड़ाके इसराइली सेना के वर्दी पहन कर हमले कर रहे हैं हमास सेना के शाका अलकासम ब्रिगेड ने एक वीडियो चारी किया है जिसमें दिखाया गया है कि उत्री गाजा में इसराइली सेना उनके टैंक उनके बखतर बंद लड़ाको वाहनो यहां तक कि बुल्डोजर पर भी हमास लड़ाके बेहत बेरहम और घा तक हमले कर रहे हैं जरा आप हमास के तरफ से जारी किये गए इस 2 मिनट 44 सेकंड के वीडियो की एक एक तस्वीर को देखिए जिसमें 50 फिस्दी तक तबाह हो चुके घाजा में हमास के लड़ाके चारों तरफ से हमले कर रहे हैं डवल धमा का डवल हमला हमास का खफिया युद हमास के अलकासम ब्रिगेट के लड़ाके आर पीजी थर्मोबेरिक ग्रिनेड रॉकेट से इस्राइली सेडा पर बेहद पास से हमले कर रहे हैं इस्राइली टेंकों पर महज 100 से 150 मिटर दूरी से एंटी टेंक मिसाइले और रॉकेट से हमले हो रहे हैं हैरानी की बात तो ये है कि हमास के अलकासम ब्रिगेट अमेरिकी और रूसी हत्यारों से इस्राइली सेडा पर हमला कर रही है हमास के पास जो घातक राइफले हैं उन्हें देख कर भी लग जाता है कि या तो अमेरिकी है या पिर रूसी इस वीडियो में दिखाया गिया है कि हमास के लड़ा के अचाहनक तवाही मारतों से बाहर निकल कर RPG फाइर कर रहे हैं या फिर टैंकों पर सीरे, रौकेटों से हमल हमास के लडाकों से जंग कर रही है हमास के इस खुफिया युद्धने इसराइली सेना के पसी ने चुटा दिये हैं खोद इसराइल के रक्षा मंतरी तक मानने को मजबूर है क्यों है बेहद कुर और श्रातिर लडाकों से जंग करनी पड़ रही है ओरओे छे, खंग कर दिये हैं अजगा अजगा तरूर तरूर अजगा को अजगा लडा़ इस बना एद़् घरोर एक बना एड़ घरोर तरूर एक टारों किलोमत्रे लिड़े हम मुनुन क्यमर, बट एक बनानी में पहां खड़ր प्लOOOO म doğruे हम खज़े शेमी मेननु नितन लिवगवा और मिसाइल ताकत इसराइल के लिए विनाशकारी सावित होगी हलाकि इसराइली सेना पूरे जोश के साथ दावा कर रही है कि उसने उतरी घासा में दस घंटे की भिशन जंग में पिछले 24 घंटे के अंदर हमास के बहुत बड़े गढ़ पर खबजा कर लिया है इसराइल की आईडी एफ ने दावा किया है कि महज दस घंटे की लड़ाई के बाद हमास का प्रमुक गढ़ पर खबजा कर लिया गया है इसराइली सेना का कहना है कि दस घंटे की भिशन जंग में हमास के धरजनों लड़ा के मारे गए है आईडी एफ की मुख पैदल सेना इकायों में से एक नाहल ब्रिगेट के सैनिकों ने उतरी गासा के पश्रुम में जवालिया पर भिशन हमला किया है जवालिया में आउट पूस्ट स्वेंटिन पर आईडी एफ ने हमास लड़ा को गुमार कर खबजा कर लिया है आईडी एफ ने खुलासा किया है कि हमास के लड़ा के जमीन के उपर और भूमीगत मार्क से हमले कर रहे हैं आईए से और आईडी एफ की खुफिया जानकारी के अधार पर एक आईडी एफ फाइटर जेट ने सेंट्रल कैंप ब्रिगेड में हमास के एंटी टेंक मिसाइल यूनिट के प्रमुक इबराहिम अबु मगसीब को मार डला है आईडी एफ के मताबिक अबु मगसीब के मारे जाने से पहले इसराइली सेना और आईडी एफ सेनिकों पर कई एंटी टेंक मिसाइल से हमले करने जा रहा था इससे पहले हमास के एंटी टेंक मिसाइल के कमांडर मुहम्मद असर को आईडी एफ ने मार डाला था आइडिएफ ने कई तस्वीरे जारी की हैं जिसमें दावा किया गया है कि नॉर्थ गासा में हमले बेहत तेज कर दिये गये हैं इस्राइली सेना ने ये भी दावा किया है कि हमास के खरीब सार्च कमांडरों को अब तक मार दिया गया है रॉय्टर्स के मताबिक इस्राइली सेना ने गाजा में हमास के चिफ आया सिन्वार को उसके बंकर में अलग ठलग कर दिया है वो बंकर के बाहर के दुनिया से पूरी तरह से कड़ चुका है इदर इस्राइल के युद काबिनेट के मंतरी रॉन डर्मर ने दावा किया है कि तीस दिन से जादा की जंग में तीन से चार हजार से जादा हमास लड़ा के मारी जा चुके है इद एक जादागा पजास फस्नी लागा बुरी तरस बाह चुका है फल्स्तिनी और हमास समर चुके बीच कुहरा ममचा हुआ है एपकारें काया वाल पार्ण। झाल झाल